हाई गाईज वेलकम चिन अदर एपिसोड आफ करेंट ओफेयर्स आज की तारीख है दस मार्च दोहजार इस हमारे दो चानल्स हैं पिनेकल और फ्रेंटियर आएस और अगर अभी तक आपने चानल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूल कियेगा और यह सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बुजे वेलबल हो जाता है साथ ही साथ फॉर डेली वीडियोज पीडियाफ एंड मंतली मैगजीन आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रेंटियर आएस और एस सीजल पिनेकल ओनलाइन को जोईन जरूर करें राजिया में विश्व कोशल के इंद्रका उदगाटन किया गया है तो इसका सही जवाब था ओडिशा स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेस्टिन देखो आज के सेशन का अपराद रोक्थाम वह अपराधिक न्याय पर 14th संयुक्त राश्ट्र कॉंग्रेस किस देश में आय आयोजित की जा रही है या तस्वीर में देख लीजिए 1970 के बाद से जपान पहली बार कॉंग्रेस की मेजबानी कर रहा है इस वर्ष इस कारेकरम को एक हाइब्रिड प्रारूप यानि हाइब्रिड फॉमाट में आयोजित किया जा रहा है अपराधिक न्याय से संबंदित प्रमुख मुद्दे है अपराध की रोक थाम के लिए रनीती बनाना यानि स्ट्राटेजी मेकिंग और कानून के शासन यानि रूल ओफ लॉक को बढ़हावा देना बात करें हाँ पर जपान की तो इसी कैपिटल है टोकियो और क्रेंसी है येन नेक्स्ट वेस्टन है BBC इंडियन स्पोर्ट्स विमिन ऑफ दि एर पुरसकार किसने जीता है तो इसका सई जवाब है option number D कॉनेरू हमपी तो रापिट फोर्माट में विश्व शत्रन चैंपियन कॉनेरू हमपी ने BBC इंडियन स्पोर्ट्स विमिन ऑफ दि एर का दूसरा सं संसकरन जीता है पंद्रा साल की उमर में सबसे कम उमर के ग्रैंड मास्टर बनने वाली हमपी ने सरवाधिक मत यानी मोस्ट वोट्स प्राप्त करने के बाद यह पुरसकार प्राप्त किया यहोने तस्वीर में देखिए चालिस सदसे जूरी ने पिछले महीने इस साल के सम्मा कि सराज्य में आयूजित किया गया है उसका सई जवाब हो अप्शिन निबर बी उत्राखंड तो भारत और उस्बेकिस्तान के बीच संयुक्त अभयास डस्ट निक 9 मार्च और 21 मार्च से उत्राखंड के रानी खेत के पास आयूजित किया जा रहा है यह संयुक्त सैन्य अ रवाई से निपटने की कुशलता विक्सित करना है भारती सिनका रप्रेजंटेशन तेरा कुमाउ रेजिमेंट द्वारा किया जा रहा है जिसे रेजांग ला बटालियन के रूप में भी जाना जाता है इस रेजिमेंट ने 1962 में चीन के साथ रेजांग ला की लड़ाई मे अपनी वीरता के कारण ख्याती यानि फेम अरजित की थी बात करें हाँ पर उस्बेकिस्तान की तो इसी कैपिटल है ताशकेंथ और करंसी है उस्बेकिस्तानी सौंग तो अमेठी संगराम एतिहासिक जीत अन कही दास्तान का अंगरेजी अनुवाद 15 मार्च को रिलीज होगा पत्रकार लेखक अनन्त विजे की पुस्तक वेस्ट लैंड दवार प्रकाशित की गई है या तस्वीर में देखिए इस पुस्तक में केंदरी मंतरिस्मृती इरानी की 2014 की हार से लेकर 2019 के लोग सभा चुनाव के दुरान अमेठी उतरप्रदेश के कॉंगरेस से गड़ में उनकी जीत तका सफर तै किया गया है हिंदी पुस्तक 2020 में प्रकाशित हुई थी नेक्स्ट क्वेस्टन देखो राजिस्तान के डेरी क्षेत्र के लिए उतकृष्टा केंदर के देश के सहयोग से सापित किया जाएगा तो इसका सही जवाब है ऑप्शन इंबर C डेन्मार्क तो राजिस्तान में डेन्मा के सहयोग से डेरी क्षेत्र में उतकृष्टा के इंद्र सापित किया जाएगा डेन्मा के राजदूत प्रेडी स्वाने ने मुख्य मंतरी अशोग हेलोट से इस संबंद में एक मीटिंग की स्वाने ने कहा कि पशुपालोकों को भेतर सुविधाय देने के लिए डेरी विज्ञानवत तक्नीकी यानि डेरी साइन्स एंट टेक्नोलोजी के क्षेत्र में डेन्मा की विशेश अग्यता का लाब राजस्थान को उपलब्ध कराने के लिए पूरा सहयोग दिया जाएगा या तस्वीर में देखिए बैठक में जल संरक्षन वजल शुदी करन यानि वाटर कंजर्वेशन और वाटर प्यूरिफिकेशन के क्षेत्र में भी डेन्माक से सहयोग की संभावनाओ पर चर्चा की गई बात करें हैं आपर डेन्माक की तो इसी कैप्टल है कोपिन हेगन और करंसी है डैनिश क्रोन वहीं बात करें राजिस्थान की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है जवाहर सागर चंबल जस्वंत सागर लूनी और राना प्रताप सागर चंबल नाशनल पार्क्स में आता है रंतंबोर नाशनल पार्क, सरिस्का टाइगर रिजर्व, कियो लादियो नाशनल पार्क और डेजर्ट नाशनल पार्क राजस्तान की कैप्टल है जैपुर, गवर्नर है कलराज मिश्रा और चीफ मिनिस्टर है अशोक गेहलोद वर्ल हेरिटे साइट्स में आता है जैपूर सिटी और जंतर मंतर नेक्स्ट क्वेस्टिन है आर्थिक स्वतंतरता सूच कांग 2021 में किस देश ने वैश्विक रैंकिंग में शीर स्थान प्राप्त किया है जिसका सही जवाब है उप्शन नमर ए सिंगापूर तो अमेरिकी रूडी वादी थिंग टैंक दी हेरिटेज फाउंडेशन दुबारा पिछले हफ्टे प्रकाशित नवीनतम आर्थिक सोतंतरता सूच कांग में लगा था दूसरे वर्ष में वैश्विक रैंकिंग में सिंगापूर शीर्ष पर रहा टॉप फाइव में हैं सिंगापूर, न्यूजीलेंड, औस्ट्रेलिया, स्विट्जरलेंड और आर्लेंड एशिया प्रिशांद शेत्रों में भारत 40 में से 26 विस्थान पर है विश्व स्तर पर भारत के अर्थ विवस्ता 121 स्थान पर है तो गुजरात और राजस्थान के राजपाल रहे अंचुमान सिंग का निधन हो गया जस्टिस अंचुमान सिंग ने राजस्थान के राजपाल के रूप में 16 जनवरी 1999 को पद भार ग्रेन किया था और मई 2003 तक इस पद पर बने रहे इस से पहले वन 1998 में गुजरात राजपाल थे यहांने तस्वीर में देखिए उन्हें 1984 में इलाबाद उच नियायाले के नियाधीश के रूप में भी न्यूक्त किया गया था और बाद में वे राजस्तान उच नियायाले के कारे वहक मुख्य नियाधीश बने केंद्री उद्योगिक सुरक्षा बल CISF का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है तो हर साल केंद्री उद्योगिक सुरक्षा बल स्थापना दिवस 10 मार्च को मनाया जाता है CISF ग्रहम अंत्रालिय यानि Ministry of Home Affairs के तहट काम करता है यह 1969 में CISF अधिनियम 1968 के तहट भायत की संसद में पारित किया गया था इसकी स्थापना 1969 में हुई थी 1983 में इसे एक सशस्तर बल बनाया गया था CISF के DG है सुबोध कुमार जैसवाल नेक्स्ट क्वेस्टिन है हाल ही में किस राज्ये ने स्वरेन जैनती नारी संबल योजना शुरू की है तो इसका सई जवाब है Option D हिमाचल प्रदेश तो मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर ने अपनी सरकार का चौथा बजट पेश किया जैराम ठाकुर ने अपने हर बजट में नई योजना को शामल किया है इस बार भी उन्होंने नई योजना शुरू करने की घोशना की है सबसे पहले बात कर लेते हैं स्वरेन जैनती नारी संबल योजना की तो प्रदेश में 65 वर्ष से 69 वर्ष तकी आयू की सभी पातर वरिष्ट महिलाओं को बीना आय सीमा के एक हजार उपे प्रती मा समाजिक सुरक्षा पैंशन दी जाएगी इससे साथ हजार महिलाएं लभानवित होंगी मुखे मंत्री ने शगुन नाम की एक नई योजना की घोशना की अनुसूचित जाती जन जाती और पिछड़े वर्गे निर्धन परिवारों की कन्याओं को 31,000 रुपे का अनुदान दिया जाएगा अब ये पॉइंट बहुत इंपोर्टेंडे इसको ध्यान रखना उन्होंने योजना विभाक का नाम बदल कर नीती विभाक करने की भी घोशना की है यहाँ पर एक्स्टर इंफर्मेशन की बात करें तो स्वरेन जनती आश्टर योजना में 12,000 गरीब लोगों को बुनियादी सुवधायें वाले घर अवंधित किये जाएंगे मुख्यमंत्री स्वाव लंबन योजना के लिए एकसो करोड रुपे का प्रावधन किया गया है तकि स्वय रोजगार को बढ़ावा दिया जा सके बात करें यहाँ पर हिमाचल परदेश की इसके नाशनल पर्स में आता है पिनवाली नाशनल पर्क इंद्रकिला नाशनल पाक और खिरगंगा नाशनल पाक हिमाचल प्रदेश के गवर्णर है बंदारू दतात्रेया और चीफ मनिस्टर है जैराम ठाकुर नेक्स्ट क्वेस्टन है तो 1971 के लिबरेशन युद में पाकिस्तान पर एतिहासिक भारतिय विजे के पचासी वर्षगांट के अफसर पर भारतिय नाशनल के जहाज बंदरगा पहुंचा भारतिय नाशनल के जहाज आठ से दस मार्च के बीच तीन दिवस्य बांगलादेश की यात्रा पर है इस एतिहासिक अफसर पर दो युद पोत आईनेस कुलिश और आईनेस सुमेधा मोंगला पहुंचे जहां बांगलादेश नेवी द्वारा उनका स्वागत किया गया भारतिन और सेना के नुसार वर्ष 2021 को 1971 की भारत पाक यूद यानि लिबरेशन वार की 85 वर्ष गांट के रूप में स्वर्णिम विजेव वर्ष के रूप में मनाया जा रहा है हाला कि 2021 बांगलादेश की अजादी का पचासवा साल भी है बात कर लेते हैं बांगलादेश की तो इसी कैपिटल है ढाका और क्रंसी है बांगलादेशी टका बात कर लेते हैं आप आज के सेशन के क्विक समरी की तो 14th UN Congress on Crime Prevention and Criminal Justice जपान में और्गनाईस की गई है BBC Indian Sports Women of the Year Award को नेरू हमपी को दिया गया है इंडिया और उस्बेकिस्तान के बीच Joint Exercise Dust Lick उत्राखंड में आयुजित किया गया है Dynasty to Democracy Book अनंत विजे ने लिखी है राजिस्तान में Center of Excellence डेन्मा के कोलाबोरेशन के साथ बनाया जाएगा Economic Freedom Index 2021 में सिंगापूर ने टॉप किया है राजिस्तान के फॉर्मर गरवर्नर अंचुमन सिंग का हाल ही में निदिन हो गया CISF Raising Day मार्च 10 को मनाया जाता है स्वरेन जैन्ती नारी संभल योजना हिमाचल परदेश में लौंच की गई है और INS सुमेधा और INS कुलिष पोर्ट सिटी ओफ मोंगला के दोरे पर है बात कर लेते हैं आज के सेशन के Quiz for the Day के आपका पहला क्वेस्चन है आर्थिक स्वतंतरता सूच कांग 2021 में किस देश ने वैश्विक रैंकिंग में शीर स्थान प्राप्त किया है और आपका दूसरा क्वेस्चन है BBC Indian Sports Women of the Year पुरसकार किसने जीता है इन दोनों क्वेस्चन का आंसर आपको नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर करना है और अगर अब तक आपने मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा साथी साथी इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि मारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलिग्राम हैंडिल्स को जोईन जरूर करना है थैंक्यू सो मच